देश के दुश्मन और वो लोग जो चाहते नहीं कि भारत में शांति वो हो, हमेशा इस तरह के प्रयास में रहते हैं कि उन तमाम लोगों को जो भारत की बात करते हैं, जो धर्म की बात करते हैं, उनको निशाने पे लें। हाल ही के दिनों में कई बार साधु संतों पे हमले हुए हैं और कई बार ऐसे लोगों पर हमले हुए हैं, उनकी मृत्यु कर दी गई जो कि भारत की बात करते हैं जम्मू कश्मीर में रहते हुए। एक ऐसा ही मामला सामने आया है। 14 अगस्त को बाल संत साहिल महाराज, जो कि बहुत प्रचलित हैं, कथाएं करते हैं और बचपन से ही वो कथाएं करते आ रहे हैं और जिस तरह से वो अपने कथाओं में लोगों में धर्म की जो विचार हैं वो डालते हैं, उसके साथ ही देशभक्ति भी उनके अंदर भरते हैं। तो कहीं ना कहीं जो सरहद पार बैठे हुए जो लोग हैं उनको ये चीज़ रास नहीं आ रही है और 14 अगस्त को बाल संत Sahil Ji Maharaj को थ्रेट दी जाती है, फ़ोन के ऊपर कॉल किया जाता है। साहिल जी, मुझे ये बताइए कि ये बहुत ही चौंकाने वाला पूरा मामला है, क्योंकि इस तरह से शायद ही कभी किसी संत को डायरेक्टली टारगेट किया हो Pakistan से कॉल करके। तो जब सबसे पहले कॉल आई थी, किस तरह से आपकी बात हुई थी और लगभग कितने बजे का वक्त था ये?
जय श्री राम हिंदुस्तान। हम बताना चाहते हैं कि रात को 14 अगस्त 2020 रात को दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर हमें कॉल आती है और जैसे हम कॉल रिसीव करते हैं तो एक व्यक्ति बात कर रहा है जो हमें कहता है कि महाराजा बोल रहे हैं। मैं कहा हाँ जी। कहते कि मैं तुम्हें आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा और तुम लोग साधु बने हुए हो और तुम लोगों की सादगी निकालेंगे अब हम। हमने कहा भाई बात क्या है, हुआ क्या है? तो वो कहते हैं कि तुम पहले भी हमारे निशाने पर आए हो, लेकिन हमने तुझे छोड़ दिया है और तुम लोग ये प्रचार कर रहे हो। इस तरह की बातें जब वो करने लगे और फिर उन्होंने कहा तुम्हारी चिता जल्दी ही हम जलाएंगे। तो हमने उसी वक्त उनकी जानकारी जो है <clears throat> कंसर्न पौनीचक चौकी है हमारी और वहाँ पे चौकी अफसर हैं रोहित भगत जी, हमने उनको इन्फॉर्म किया कि इस तरह से हमें एक फ़ोन कॉल आई है जो हमें थ्रेट दे रहा है, जान से मारने की धमकी दे रहा है।
जी।
तो उन्होंने उसी वक्त वो आ, हमसे नंबर लिया और वो रिकॉर्डिंग सुनी और पुलिस उसी वक्त एक्शन में आई। वो घर पहुंच के हमारे, उन्होंने कहा घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको वेरीफाई करते हैं। तो अगले ही दिन हमने लिखित में भी आ, पत्र जो है वो पुलिस को दे दिया।
साहिल जी, क्योंकि हम बात करें जम्मू कश्मीर में तो यहाँ पर साधु संत जो हैं वो हमेशा से ही कहीं ना कहीं ऐसे लोगों के, आतंकियों के टारगेट पे रहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि जम्मू कश्मीर जैसे प्रांत में यहाँ पर कैसे देशभक्ति की बात हो सकती है। तो आप जब कथाएं करते हैं वहाँ पर भी आप लगातार लोगों में देशभक्ति के प्रति उनमें जागरूकता भरते हैं, तो क्या आपको लगता है ये एक वजह है जिस वजह से आपको टारगेट किया गया है या कोई और एंगल भी हो सकता है?
जी बिल्कुल, ये लोग चाहते हैं कि जिस तरह से संत समाज हमारा वो हमेशा राष्ट्रहित में बात करता है, भारत माता के लिए बात करता है, और हम लोगों का एक लक्ष्य रहता है कि हम लोग भारत माता का आंचल नीलाम नहीं होने देंगे। हाँ।
जी, आप कई बार कथाएं जो हैं सरहद के पास भी करते हैं, कई ऐसे इलाकों में भी करते हैं और कई ऐसी जगह भी करते हैं जहां पर कहें कि बहुत कम हिंदू पॉपुलेशन है, तो आप उनको क्या लगता है कि आप हर जगह जाकर धर्म का प्रचार के साथ साथ जिस तरह से भारत के प्रति जो जो प्रेम है लोगों में वो भी भरते हैं, तो इस वजह से आपको टारगेट किया गया है?
जी, अ, कोई भी वजह हो सकती है, क्योंकि अ, एक बात और हम कहना चाहते हैं कि हम अगर सरहद के पास जाकर के भी कथा करते हैं, भगवान का नाम सुनाते हैं, और हम कभी भी ये नहीं कहते, किसी भी धर्म के खिलाफ बात नहीं करते हैं, क्योंकि सब धर्म ईश्वर के बनाए हुए भगवान के हैं।
जी। हम्म। हम्म।
जहाँ आके हम लोगों ने जाति पातियाँ बना ली, उसने अपना अलग वो बना लिया, दूसरे ने अलग बना लिया, और भगवान एक ही है।
जी। हम्म।
राम रहीम में क्या फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं है। और भगवान ने कोई फ़र्क नहीं रखा तो फिर हम लोग कौन होते हैं फ़र्क रखने वाले?
जी।
हाँ, इन लोगों को दिक्कत ये हो सकती है कि हम लोग देशभक्त हैं और ये बड़े देशभक्त बने हुए हैं, राष्ट्रहित में बात करते हैं, और उन लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जब हम मिलिटेंसी के ख़िलाफ़ बात करते हैं कि आतंकवाद ख़त्म होना चाहिए, और वाकई में एक दिन ख़त्म भी हो जाएगा।
हम्म। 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 जी।
जब हम कहते हैं कि आतंकवाद ख़त्म होना चाहिए, तो जिन लोगों की उनके साथ जो लोग रोटियां सेक रहे हैं, उनको लगेगा अगर आतंकवाद ख़त्म हो जाएगा तो हमारी रोटियां सेकना जो है वो ख़त्म हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। जी।
तो कहीं ना कहीं उनको प्रॉब्लम रही होगी, उन्होंने ही ये वारदात जो है वो करवाई होगी।
हम्म। तो आपको लगता है कि जम्मू कश्मीर में संतों पे हमला करना या संतों को इस तरह के थ्रेट देना कहीं ना कहीं आपसी वो क्लैश कराने की है कि लोगों में गुस्सा आए, रोष आए और एक किस्म से वो कम्युनल एंगल बने जम्मू कश्मीर में, क्योंकि बहुत सेंसिटिव इलाका है जम्मू कश्मीर?
जी देखिए, जैसे पालघर में जो मसला हुआ था, संतों की निर्मम हत्या की गई, और अगर मोदी गवर्नमेंट तो बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन अगर हमारे किसी भी संत पर कोई इस तरह की हानि पहुंचती है तो उसमें लोगों में रोष तो ज़रूर होगा, क्योंकि लोगों की आस्था जो है वो संतों के साथ जुड़ी रहती है, भगवान के प्रति जुड़ी रहती है।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म। जी।
तो यदि इस तरह की कोई वारदात होती है तो लोगों की आस्था को ठेस पहुंचेगी, और जो लोग क्लैश करवाते हैं हिंदू मुस्लिम को लेकर के, वो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक लोग हैं, जो हिंदू मुस्लिम के मसले को लेकर के या किसी धर्म के ख़िलाफ़ बात कर देनी और वातावरण जो है वो पूरा ही बदल देना, तो वो लोग गलत हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो हमें लगता है कि इस तरह की कायनात कायनात हरकतें जो लोग करते हैं वो नहीं करनी चाहिए।
अब इस घटना को काफ़ी लगभग हफ्ता हो गया हुआ है, तो किसी आला अफसर से आपकी बात हुई इस मसले पर, उन्होंने क्या आपसे बात की कि अगर हम जम्मू की बात करें तो?
जी, हमारी आईजी जम्मू से मुलाकात हुई।
जी।
आईजी साहब से, तो उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि इस पर जांच चल रही है और हमने उनसे प्रार्थना करी है कि जिस व्यक्ति ने यहाँ से हमारा नंबर वहाँ दिया है, क्योंकि वो गद्दार तो यहीं पे होगा, तो वो यदि वेरीफाई हो जाए तो उसके पीछे किसका हाथ है वो पता चल जाएगा।
जी।
तो उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि हम पूरा प्रयास करेंगे।
तो ये आपने सुना, इसमें साफ तौर पे कहा जा रहा है कि आप हमारे हिट लिस्ट पे हो, आप कपड़े बदल के जो काम करते हो वो हम करने नहीं देंगे। हमारे भाई जो हैं उन्हें मारा गया कश्मीर में बाहर, तो हम उसका बदला आपसे लेंगे। और जब इस नंबर को ट्रेस किया गया, इसके बारे में पता किया गया, तो ये नंबर Pakistan का निकला। तो कौन ऐसे लोग हो सकते हैं जो कि Pakistan में बैठकर जम्मू कश्मीर के संतों को टारगेट करेंगे? और साहिल महाराज जो कि बचपन से ही कथाएं कर रहे हैं और हर इलाके में जाकर लोगों में धर्म के साथ देशभक्ति भी भरते हैं, तो उनको टारगेट करने का प्रयास किया जा रहा है। ये बहुत चौंकाने वाला मामला है और साफ तौर पे ये इसकी जांच कड़ाई से होनी चाहिए कि कौन लोग हैं जिन्होंने साहिल महाराज का नंबर Pakistan तक पहुंचाया और कौन सी तंजीम है, कौन से लोग हैं जो कि इस तरह का फ़ोन कॉल करके धमका रहे हैं। साफ तौर पे ये विषय बहुत ही ज़्यादा जांच जांच करने वाला है। और जिस तरह से लगातार देश में साधु संतों पे हमले हो रहे हैं और कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर का में सांप्रदायिक घटनाएं कराने का प्रयास किया जा रहा है, तो उसको देखते हुए ये मामला बहुत चौंकाने वाला है। अब किस तरह से पुलिस इस पूरे मामले पर संज्ञान लेती है, ये देखना लाजमी रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट पवन शर्मा के साथ ख्वाहिश पटियार, State Times, जम्मू।